नमस्ते किसान भाईयों, स्वागत है आपका अपने यूटूब चानल देरी बिजनेस में आज की उडियों में हम बात करेंगे डेन्मार्क के सबसे बढ़िया बुल पचास जरो तिरुपन यानि की इरोस के बारे में तो चलो शुरू करते हैं आज की उडियों तो बहुत सारे पशुपालक के आया किसान भाईयों का ये हमेशा सवल रहता है कि डेन्मार्क का सबसे टॉप बुल काउंसा है जिसको हम अपने फार पर यूज कर सकते हैं और जिसके यूज करने से हम ज्यादा से ज्यादा मिल्क और फैट इंप्रूमेंट पा सकते हैं तो हमने आज सबसे बढ़िया बुल पचास जरो तिरुपन के बारे में जानकारी के लिए ये वीडियो बनाया है तो आप स्क्रीन पर देख रहे होगे कि सायर डिरेक्टरी से हमने डेनमार्क का इरोस यानि की एचप पचास जरो तिरुपन ये बुल शो किया है इसके बारे में हम आज डिक्टेल से बात करेंगे ये बुल कैसा है ये कितना दूद बड़ा सकता है कितना बड़ा सकता है और क्या-क्या-improvement कर सकता है और साथ में हम वीडियो के अंत में आपको इसके आई हुई प्रोजिनिया भी दिखाएंगी तो वीडियो में अंतर्ख बनी रहे गा तो यह बूल की फोटो आप देख रहे स्क्रीन पर और इसका जो उपर आपको दिख रहा होगा डाइमंड यानि कि इसकी जो कैटेगरी है वो डाइमंड में आती है यानि कि बहुत अच्छा बूल हम इसको मान सकते हैं तो इसके नंबर या आईडी के नीचे आपको उसकी डे प्लस 37 और जो लोगों है उसके नीचे नौरडियक टोटल मेरिट यानि कि इसका मतलब होता है कि जिनोमिक नौरडियक टोटल मेरिट तो यह क्या होता है तो यह होता एरोपेन की तीन कंट्री डेन्मार्क स्वीडन और फिंडलंड इन तीन देशों में जो एकोनोमिकली यह बनाया जाता है और एक ऐसा काम करता है तो जितना एंटियम यानि कि नौरडिक टोटल मेरिट जितना है होगा उतना ही वह बुल आपको एकोनोमिकली अच्छा प्रॉपिट देगा तो इसमें कुल मिला कर डेन्मार्क यानि कि एंटियम कंट्रियोज ने फिप्टीन ट् कि एंटियम डेन्मार्क के सभी बुलों में हाई जो प्लस सैंती से तो एक आप याच्छा बूल माना जा सकता है जिससे इल्ड ग्रोथ फर्टिलिटी काल्विंग अडर हेल्थ जेनेटिक हेल्थ फर्टिलिटी काल्विंग जो यूदिसी यानिकी अडर का कंपोसाइड मिल सब्सक्राइबिलिटी टेंप्रामेंट लांगेविलिटी सर्वाइवल जो हम बोलते हैं उसको फीडिपीशेंसी यह सब जो अच्छे ट्रेड से इन सब को मिला कर इसका जो एंटियम है वो कापी हाई जो प्लस सैंती से तो उसके नीचे आपको जो हाईलाइट में या अच्छे बुल के अंदर मौज ते जिसका यूज करने से आपको इंप्रोमेंट जाता से ज्यादा मिल सकती है तो बुल के नीचे आप देख सकते मिल्क मैक्स यानि कि यह बुल काफी अच्छी मिल्क के लिए फेमस है इससे आनिवाली जी प्रोजिनिया है वो काफी यानि कि जो कफी कमज़ॉर घाये है जो ब्रीडिंग के लिए अच्छी नहीं है जिसमें दूत की कमी है, फ्याट प्रोटिंग की कमी है जिसकी फ्रेम् ot Audio kandiction है वो अच्छी नहीं है जो मस्टिटिस के शिकार होते है यानि कि आडर काफी कमज़ॉर हैं, लेक्स यानिकी कम पासकते हैं इसका मतलब होए यह आल राउंडर बूले तो साथ में आपको रेड अक्षर में इसकी पेडिग्री डिटेल्स मिलेगी पेडिग्री डिटेल्स पटना जरूरी क्यों है क्योंकि हम जैसे भी इरोस का सेमेन लगाएंगे उसकी जो बच्छी आएगी उसको आगे खत्रा दे सकती है कभी काबा तो उससे हम बच सकते हैं तो इसकी पेडिग्री है सुपर शॉट्ट ओमैन और डिड्रिक आप नीचे देख सकते हैं इस आयर नेम जो इरोस के पिता जी का नाम है कोजन्ट सुपर शॉट्ट साथ में उसका आपको हाइलाइट में नेट नौर्डी एक टोटल मेरिड दिया हुआ है जो प्लस धर्टी में जो काप याच्छा है तो साथ में जो भादर साइड की तीन जनरेशेंग की पीडिग्रे आपको साथ में देखने की मिलेगी साथ में आपको नीचे दिखेगा डैम नेम जो अंडर स्ट्रप मॉम केरीन यानि कि इसकी जो मदर है उसका नाम है अंडर स्ट्रप मॉम केरीन और साथ में उसकी पीडिग्री फिर उसके माता-पिता इसी प लुए वैल्यू थी रेकॉर्ड बना नहीं कि या समरी बना नहीं कि यानिकि उनका जो नैशनल एवरेज हृड था लुए समरी बनाई तो इसमें जो कोजंट शुपर शॉट है इसका बाप इसका मिल्क दिया है तेवीस सो छेयासी किलोग्राम में जो काफी आच्छा है फैट में फैट दिया है साथ में प्रोटीन दिया है और नीचे आप देखेंगे टाइप ट्रेट सीवीवी यानि कि इस्टिमेटेड ब्रीडिंग वैल्यू जो फ्रेम का है इसकी जो सुपर शॉट की जो फ्रेम है उसका लेक से और अडर है उसके बारे में जानकारी दिये है हंड्रेड को इन्होंने एक जिरो बेस बनाया है उसके आगे आप जैसे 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 जो अंक बढ़ते जाएगे जैसे 101,102,104 आप देख रहे इसका अडर 104 है तो यह कपी आच्छा इंप्रूमेंट करेगा और जैसे जैसे नीचे जाएगा तो यह कम इंप्रूमेंट वाल होगा उसके नीचे आप देखेंगे जो अडर लेक्स और फ्रेम का इन्होंने एक अलेक स्थम बनाया है और ग्राफिक्स के दौरा आपको समझाने के कुशिश की है तो आप नीचे देखेंगे तो डैम्स बेस्ट लेक्टेशन डिटेल्स यानि कि जो इरोस की मदर है उसका लेक्टेशन का समरी इधर देखने को मिलता है तो जो उसका मिल्क रेकॉर्ड है वो 14,390 लिटर यानि कि फर्ट लेक्टेशन में इसकी मदर ने 14,000 से उपर मिल्क दिया है और साथ में एवरेज मिल्क फैट है चार एक नाइन यानि कि चार दो के सम्तिंग इसका फैट आया है और प्रोटेन भी काफी अच्छा है जो टीन छे के बराबर है साथ में आपको इवीवी मिल्क दिखेगा जो आक्रा सो पच्चास किलोग्राम है काफी अच्छा और नीचे फ्रेम लेक्स और अडर ये सब मदर के काफी अच्छे तो ग्राप के दौरा ये आपको समझाए लेक्स और फ्रेम तो फ्रेम में इसकी मदर का सबसे ज्यादा इंप्रोमेंट है और आप निचे जाएंगे तो आपको जिनोमिक इस्टिमेटेड ब्रिडिंग वैल्व यानि कि जी इवी जो खुद भूल की है यानि कि पच्चास हजार तिरपन भूल की जो जी इवी है उस समरी बुल का बनाए गाया है तो आपने जो उपर देखे दो ए रोस के बाप का और माता का इन दोनों का समरी और ग्राप आपने देखा आप नीचे आखिर में आपको बुल का ग्राप दिखने को मिलेगा तो जिनोमिक वैल्यू फॉर मिल्किड किलोग्राम जो 269 किलोग्र पाच की बेस फैल्यू जो नौरडी अप कंट्री नौरडी अप कंट्री की थी तो उसमें डेन्मार्क स्विडन और फिंडलेंड है देश आते तो उन सब की मिला कर पहले लेक्टेशन से लेकर थर्ड लेक्टेशन की तो नेशनल एवरेज हर्ड है लगभग 9020 किलोग्राम के असपास 2005 की तो उसमें हमें 2669 को मिलाना है यानि कि 9020 प्लस 2669 तो टोटल कुल मिला के 11,619 लिटर इसकी जिनोमिक यानि कि प्रेटेड मिलक आएगा इसको जी पीटी ए मिलक यानि कि जिनोमिक प्रेटेड ट्रांस्मेटिंग एबिलिटी जो इसकी जो बचिया है इतना द रिलाइबिलिटी आती है 70 से 80 की बीच में तो 75 यानि कि 100 बच्चियों को आप नौर्डियों कंट्री में इरोस का सिमेन लगाते ही तो उसकी 75 बच्चिया आपको 100% 11,609 लिटर के सम्थिंग एवरेज मिलक देगी तो ये काफी मिलक अच्छा है उसके साथ आपको उसका 2005 ब दिखने को मिल रहा है उसका प्रोटीन दिखने को मिल रहा है तो फैट और प्रोटीन का प्याच्चा है तो इसका जो साइज है एवरेज साइज वह भी मॉडरेट है यानि कि बड़ी गायों का आप लगाते तो उससे आप छुटी गाय पाना चाहते तो इरोस का सिमेन आप यूज्स कर सकते हैं और्वली ये पैट और प्रोटीन हाई हने की वज़े से इसकी फिडिए काफी ज्यादा है तो एक चारा खाके भी आप को आपको अच्छा बारे में जानकारी हसिल किये तो यह वीडियो आपको कैसी लगे हमें कमेट में जरूर बताए साथ में आप आगे कंसे बुल का इंपोर्मेशन चाहते वह भी हमें बताए वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के आत में हम कुछ इस पाचाश हाजार तिर्पन की प्रोजिनियाओं की फोटो वीडियो साथ में जोड रहे है वह भी जरूर देखिए तो रुपे यह पे दनिए पी दन्मेशन आगे के स्थेशन आगहे हैं देखिए